Welcome to my new vlog. तो कैसे हैं आप लोग? थंबनेल से तुम लोगों ने पता लगा लिया होगा कि आज मैं फिर इस उबले हुए aloo पर बात करने आया हूं। जी हाँ, तुम्हारे इन गंदे कानों ने बिल्कुल ठीक सुना। तो अभी से कह रहा हूं कि अगर इस वीडियो से किसी के पेट में दर्द होता है, सर में दर्द होता है या पिछवाड़े में दर्द होता है तो प्लीज़ वो ये वीडियो स्किप कर दे, ये वीडियो ना देखे और गूगल पे जाकर थ्री एक्स की वीडियो देखे, वो तुम्हारे शरीर के हिसाब से बेस्ट रहेगी। वीडियो शुरू करने से पहले तो तुम लोगों से मैं एक विनती करना चाहता हूं कि प्लीज़ अपने शरीर के हर उस सुराग में इतना मोटा मोटा कपड़ा रख दो, क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद मुझे पता है तुम लोगों के शरीर के उस सुराग से जहरीली और बदबूदार धुआं निकलेगी, जिसकी वजह से तुम लोगों को दिल का दौरा या तुम्हारे पास जो करीब लोग हैं उनको बीमारी हो सकती है। तो प्लीज़ सेव your life और सेव your uh, सब कुछ हराम खोरो। तो चलो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस पिछवाड़े मुंह वाले ने फिर पाकिस्तान के अगेंस्ट क्या बातें की है। तो वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए, क्योंकि वीडियो के अंत तक मैं इस हरामखोर का क्लास लेने वाला हूं। तो चलो बिना किसी बकचोदी के वीडियो शुरू करते हैं।
लंदन के अंदर कानून में काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग आई है और उन्होंने कहा है कि अब के बाद कोई भी पाकिस्तानी लंदन नहीं आ पाएगा और अगर आ भी जाता है तो अपनी फैमिली को नहीं ले आ पाएगा। जो बंदा पच्चीस हजार पाउंड से कम कमाएगा वो अपनी फैमिली तो क्या अपनी वाइफ को भी पाकिस्तान से नहीं लेकर आ पाएगा। लेकिन दोस्तों लंदन के अंदर काफ़ी ज़्यादा गंदगी हो गई है, लाखों करोड़ों की तादाद में जो है पाकिस्तानी रिफ्यूजीज जो है लंदन की सड़कों पर बोरियां बिछा के उसके ऊपर लेटे होते हैं, सोए होते हैं, ट्रेन स्टेशन में, बस स्टेशन में, सड़कों के ऊपर भीख मांगते हैं। पूरा लंदन जो है पाकिस्तानी उन्हें कर दिया है गंदा।
तो वीडियो देख ली। अब ये हरामखोर कह रहा है कि लंदन के गवर्नमेंट ने ये ऐलान कर दिया कि अब लंदन में कोई पाकिस्तानी नहीं आएगा और पाकिस्तानियों ने सारे लंदन को ख़राब कर दिया, भीख मांगते हैं और अगर लंदन में वो पाकिस्तानी आना चाहते हैं तो वो अपनी फैमिली के साथ नहीं आ सकते हैं। तो मैं इस चूहे के पिछवाड़े को कहना चाहता हूँ कि हरामखोर, सबसे ज़्यादा गंदगी, सबसे ज़्यादा बदबू, सबसे ज़्यादा पोल्यूशन अफगानियों ने फैलाई है। मुझे पता है तुम लोगों को मेरी बात पे विश्वास नहीं हो रहा है ना, इसलिए तो आज हमारी गवर्नमेंट इन हरामखोरों को अपने मुल्क भेज रहे हैं। अफगानियों ने पाकिस्तान को इतना गंदा कर दिया, इतना कचरा कर दिया कि अब हमारे लिए यहाँ पर रहना, यहाँ पर टिकना इम्पॉसिबल है, इसलिए हम बाहर जाते हैं।
ये अफगानी हरामखोर पाकिस्तान के खाते हैं और फिर पाकिस्तान के बारे में हकते हैं। अबे हरामखोर, हकने से पहले कम से कम पेम्पर तो यूज़ किया करो ना, कि तुम्हारी ये हगना जो है ना ये फैल ना जाए, बल्कि पेम्पर में एक जगह पर रह सके। पेम्पर का इस्तेमाल करते नहीं हो हरामखोर। जिसी देश में पले बड़े हो, जिसी देश का तुम लोगों ने खाया है, उसी देश के बारे में फिर हकते हो। तो सबसे ज़्यादा पोल्यूशन, सबसे ज़्यादा गंदगी पैदा करने वाले जो लोग हैं ना, वो अफगानी हैं। अब इन्होंने बात की है बरतानिया की, लंदन की। झूठ बोल रहे हैं। हमारे लोग यहाँ से जा रहा है लंदन, ये बात हकीकत है। पाकिस्तान से ज़्यादा लोग लंदन जाते हैं। लंदन क्यों जाते हैं? वहाँ पर एक्स, एक्सपर्ट है कि एक्सपर्ट है क्या है, वो यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर मतलब हम एजुकेशन करने के लिए जाते हैं। अब ये नहीं है कि हमारे पाकिस्तान में एजुकेशन नहीं होती, नहीं, हमारे पाकिस्तान में एजुकेशन होती है, लेकिन उस ढंग से नहीं होती जिस तरह मतलब परदेश देशों में होता है। अमेरिका, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इन यहाँ पर होता है, यहाँ पर वैसा नहीं होता। इसलिए हमारे लोग जो है ना वो जाते हैं लंदन में अपना तालीम हासिल करने के लिए। अब जब हरामखोर तेरा जैसा हरामखोर कोई बरतानिया का होगा और वो पाकिस्तानियों को रेंट पे, भाड़े पे घर नहीं देगा, कमरा नहीं देगा, तो वो कहाँ सोएंगे? तुम्हारे पिछवाड़े में सोएंगे? तो वही सोएंगे, रोड पे सोएंगे, तो कभी रेलवे स्टेशन पर सोएंगे, तो कभी सड़क पे सोएंगे। सोना तो है इंसान ने, वो उल्लू तो नहीं है ना कि वो दिन भर जागते रहे। इंसान है, उनको नींद आती है, तो वो सोएंगे। और फिर ये हरामखोर कहता है कि लंदन में इन लोगों ने कचरा कर दिया, गंदगी फैला दी। सबसे ज़्यादा गंदगी तुम लोग फैलाते हो और फिर पाकिस्तान के बारे में भौंकते हो, पाकिस्तान के बारे में बोलते हो। बनारस के कुल्फी, तुम्हें क्या पता कि पाकिस्तानी कौन है, तुम्हें क्या पता कि पाकिस्तानी किस चीज़ का नाम है। बरतानिया या लंदन की हुकूमत जो है ना वो हमसे डरते हैं। उनको पता है कि यहाँ पर आए हुए लोग जो है ना इनमें आईएसआई के एजेंट्स हो सकते हैं। ऐसा ना हो कि हमारे देश के लिए कोई नुकसान कर जाए, हमारे देश को कोई मतलब कोई कांड कर जाए, इसलिए वो डरते हैं। लेकिन मैं उन हरामखोरों को भी कहना चाहता हूँ कि इनमें कोई आईएसआई या हमारे इंटेलिजेंस एजेंसी का कोई बंदा नहीं है। ये सारे पाकिस्तानी जनता है जो यहाँ पर इन अफगानी हरामखोरों से तंग आ चुके हैं। हमने इनके लिए अपना देश छोड़ दिया, हम भाग रहे बाहर, हम मजबूर है, क्या करें अब। हम पाकिस्तान में हमारा रहना मुश्किल है, क्योंकि इन हरामखोरों ने इतनी पोल्यूशन फैलाई है, इतनी गंदगी फैलाई है ना कि मैं तुम लोगों को बताऊं तो क्या बताऊं।
और फिर ये कहते हैं कि यहाँ पर वहाँ पर पाकिस्तानी है, यहाँ पर है। अबे तुम हगना बंद कर दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, कोई चीज़ भी ख़राब नहीं होगा। जब तक तुम हकते हो ना तो फिर जाहिर सी बात है जो इंसान हकता है ना तो उससे तो बदबू पैदा होता है। कौन सी उससे गुलाब जामुन या अनारकली की खुशबू पैदा होती है, हराम खोर। तो अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे मार दें और वीडियो को लाइक कर दें, सुंदर सी कमेंट्स कर दें और हो सके तो मेरी ये वीडियो अपने जैसे मनहूस फ्रेंड के साथ शेयर कर दें। ये सब मिलाने के बाद तुम लोगों के लिए बनता है धन्यवाद। पाकिस्तान जिंदाबाद।